हेलो फ्रेंड्स, यह आज के दैनिक जागरण अखबार से Sampadkiy Dictation है। तो दोस्तों, इस डिक्टेशन में आने वाले जो कठिन शब्द हैं उनकी मैं आपको आउटलाइन बता देता हूं, फिर डिक्टेशन 80 शब्द प्रति मिनट की गति से बोली जाएगी। तो सबसे पहले है इसमें फ्रांस, फ्रांस, लड़ाकू विमान, लड़ाकू विमान, राफेल, वायुसेना, मारक क्षमता। अब है आगे उल्लेखनीय, उल्लेखनीय, अतिक्रमणकारी, अड़ियल रुख, अड़ियल रुख, और आ जाए अड़ियल रवैया, तो अड़ियल रवैया, राफेल विमानों, राफेल विमानों, निस्संदेह, भारतीय वायुसेना, मनोबल। अब है आगे दोस्तों अहमियत, म को आधा करके मिसाइलों, लैस, मारक क्षमता, पाकिस्तान। यह स्वाभाविक है कि, एक साथ, यह स्वाभाविक है कि संदेश, सावधान, शब्द चिन्ह है सावधान का, अदरवाइज आप पूरा भी बना सकते हैं सावधान। विशेष ध्यान दिया जाए, विशेष ध्यान दिया जाए, एक साथ लिखा जाएगा। मोदी सरकार, मोदी सरकार कार्यकाल में, कार्यकाल में रक्षा सौदों, प्राथमिकता के आधार पर, प्राथमिकता के आधार पर निपटाने निपटाने दरकार लड़ाकू विमानों विस्मृत नहीं करना चाहिए। संप्रग सरकार संप्रग सरकार, एक साथ लिख सकते हैं, संप्रग सरकार, डबल करके। आगे है निर्णयहीनता, निर्णय का सब चिन्ह है, निर्णय में न जोड़ दिया, निर्णयहीन, निर्णयहीनता, परिचय, आपातकालीन, प को आधा करके आपात, इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती। इसकी अनदेखी का हम सिर्फ ख बनाएंगे, एक साथ जोड़ देंगे, इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती। इस तरीके से। राफेल सौदे, राफेल सौदे, छल प्रपंच, छल प्र से काट देंगे प्रपंच, भयंकर, भयंकर, दुष्प्रचार, दुष्प्रचार, राहुल गांधी, राहुल के लिए रा ल और ग से गांधी, राहुल गांधी, संदिग्ध, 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 शर्मिंदगी, शर्मिंदगी, अभद्र, अभद्र, दुष्प्रचार, सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, मुँह की खानी पड़ी, मुँह खानी पड़ी, सिर्फ इतना ही बनाएंगे। मन गढ़ंत, म से मन गढ़ंत, मन गढ़ंत, राफेल सौदे राजनीतिक क्षुद्रता, इस तरीके से, या क्षुद्र के लिए छ यूज़ कर सकते हैं, क्षुद्रता। नए सिरे से, एक साथ लिखेंगे नए सिरे से, नए सिरे से, इस तरीके से। एहसास, शर्मिंदगी, राष्ट्रीय सुरक्षा, राष्ट्रीय सुरक्षा, राष्ट्रीय हितों। तो दोस्तों ये थे इस डिक्टेशन के कठिन शब्द। अभी मैं आपको दोस्तों इस डिक्टेशन को 80 शब्द प्रति मिनट की गति से बोलूँगा। स्टार्ट। फ्रांस से पाँच राफेल लड़ाकू विमानों का आगमन केवल इसलिए महत्वपूर्ण नहीं है कि उनसे हमारी वायुसेना की मारक क्षमता में उल्लेखनीय वृद्धि होने वाली है, बल्कि इसलिए भी है कि वे ऐसे समय आ रहे हैं जब चीन अतिक्रमणकारी और अड़ियल रुख अपनाए हुए है। वास्तव में इसी कारण राफेल विमानों को लेकर इतनी अधिक चर्चा हो रही है। निसंदेह भारतीय वायुसेना की ताकत तब बढ़ेगी जब सभी छत्तीस राफेल विमान उसके बेड़े में शामिल होंगे, लेकिन इतना तो है ही कि ये पाँच विमान भी हमारी सेना का मनोबल बढ़ाने का काम करेंगे, क्योंकि ये सबसे उन्नत लड़ाकू विमान हैं। इन विमानों से अधिक अहमियत है उन मिसाइलों की जिनसे वे लैस हैं। चूँकि ऐसे आधुनिक और मारक क्षमता वाले विमान न तो चीन के पास हैं और न पाकिस्तान के पास, इसलिए यह स्वाभाविक है कि उन्हें भी एक ज़रूरी संदेश जाएगा। यह संदेश जाना भी चाहिए। इन दोनों ही देशों का रवैया ठीक नहीं और उनसे सावधान रहने की आवश्यकता है। आवश्यकता इसकी भी है कि सेना के तीनों अंगों की ज़रूरतें समय पर पूरी करने को लेकर विशेष ध्यान दिया जाए। हालाँकि मोदी सरकार के कार्यकाल में रक्षा सौदों को प्राथमिकता के आधार पर अंतिम रूप दिया जाना चाहिए, लेकिन उन्हें और अधिक तेज़ी से निपटाने की दरकार है। राफेल लड़ाकू विमानों की चर्चा के लिए किसी को भी यह विस्मृत नहीं करना चाहिए कि उनकी खरीद में ज़रूरत से ज़्यादा देरी हुई। कायदे से लड़ाकू विमानों की खरीद का फैसला आठ दस साल पहले ही संप्रग सरकार के समय हो जाना चाहिए था, लेकिन उनसे सुस्ती ही नहीं दिखाई बल्कि घोर निर्णयहीनता का भी परिचय दिया। इसके चलते राफेल विमानों की आपातकालीन खरीद करनी पड़ी। इस देरी के कारण इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती कि राफेल सौदे को लेकर छल प्रपंच का सहारा लेकर किस तरह भयंकर दुष्प्रचार किया गया। राहुल गांधी ने तो इस सौदे को संदिग्ध बताने के लिए झूठ की दीवार भी खड़ी की। उन्हें शर्मिंदगी के अलावा और कुछ हासिल नहीं हुआ। उन्हें अपने झूठ और अभद्र दुष्प्रचार के लिए सुप्रीम कोर्ट से माफ़ी मांगनी पड़ी। राहुल गांधी के साथ उन लोगों को भी मुँह की खानी पड़ी जिन्होंने मनगढ़ंत आरोपों के सहारे राफेल सौदे को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी थी।
वास्तव में राफेल सौदे को लेकर जैसी राजनीतिक क्षुद्रता दिखाई गई, उसकी मिसाल मिलना मुश्किल है। जिन्होंने भी यह क्षुद्रता दिखाई, उन्हें नए सिरे से शर्मिंदगी का एहसास ही नहीं होना चाहिए, बल्कि यह ज़रूरी सबक भी सीखना चाहिए कि राष्ट्रीय सुरक्षा के सवाल पर घटिया राजनीति करना राष्ट्रीय हितों की अनदेखी के अलावा और कुछ नहीं।